आध्यात्मिक्ता, संस्कृति, इतिहास, प्रकृति, महुत्सफ, आत्मज्यान, परिक्रमा और सम्रिद्धी भी एक ऐसा अनुभग, जो विविद और विभिन पलुओं से सम्रिद्ध है, जीवन के हर रश से परिपून, गेट चाज़ड़ अप तो सी अपकमिंग कुल्चुरल स्फियर और स्री चगनात पुरी, और जोनी तो दिस प्लेस, रेजोनेट थ्रूआउट अलाइफ दो जै जगनात, उडिशा के हृदय में बसे, श्री जगनात धाम का ये महत्वपूर्ण मंदिर, श्री जगनात भगवान को समर्पित है, और इसलिए इस नगरी को श्री जगनात पुरी भी कहते हैं, हर साल लाखोश रधालू यहां आते हैं, कोई भगवान के दर्शन करने, तो कोई रथ यात्रा का महचब देखने, और कुछ लोग सिर्फ इस एथिहासिक धरोहर का अनुभव करने आते हैं, हम आ यहां पर अच्छा लगा, हम यहां पर आये, हमको यहां पर बहुत अच्छा लगा, हमारी इक्षा, तो आदा दो कि भूपित है, जो हिंदी बोलते हैं, हमको इहां की बास आने समझे, इसके लिए, भगवान का द्वार इतने च्छा लगा, जल्दा चड़ता, उतरता हमने देखा, को अच्छा लगा, जो अपने मतलब धर महें उसको जाने, समझे, अपने भगवान को पहचाने, और जो भी चीजे चल रही है, वो ऐसी ही चलती रहे, अच्छा लगा, हमको इसा लगता कि हम हर महने आए, कारण चाहे जितने भी हों, लेकिन हिंदू के चार भ its age-old traditions and the rich heritage, सदियो से ही श्री जगनातपुरी हिंदूओं का प्रमुक्तिर स्थल रहा है, लाखो लोगों का धर्म, उनकी श्रधा, उन्हें यहां खीच लाती है, यहां का vibrant culture, rituals, traditional arts और festive celebration, यह सब मिलकर एक ऐसा atmosphere बनाते हैं, जैसक कहीं भी न मिलता हो, the feel of divine energy and positive vibes, lead you straight to the temple, कई पीडियों से लोग यहां पर पसे हैं, कितने ही hotels, restaurants, guest houses, shops हैं यहां, इतनी लोगों की फीड में, इतने chaos में भी, जब आप यहां आते हैं, तो आपकी नजर सिर्फ उस शिखर पर होती है, वही आपका लक्षे है, वही भगवान के समक्ष, आप हो जाते हैं, इतनी अशांत चंचल लेहरों को देखकर कैसे किसी का मन शांत हो जाता है, इस इन्फिनिटी को देखते हुए, आप खंटो यहां बैठे रह सकते हैं, इसके साथ वॉक कर सकते हैं, इन लेहरों से खेल सकते हैं, यह शहर, यह शहर आपको बार बार अपने पास बुलाता है, it is a place where you can call your dream home, तो अपने सपने पुरे करने तो बार बार आना ही पड़ता है, पुरी एक ऐसा देस्टिनेशन है जहां 365 देस्टूरिस फुटफॉल होता ही है तो यहां की मेजर प्रॉपर्टीस जो है वहां के रूम टारिप्स फिफ्टीन हंड़े से फोर थाजन के बीच में रहने है और कुछ ऐसी स्टार रेट प्रॉपर्टीस भी है जिनके टारिप् वहां के ऐसाजन से लेके मेडे सिफ्टीन ताउजन अन्सों हो पूरिस टोर सेग वेच एंज से बीच अर कमिंग बाय देर विकल्स ग थीच भीएट परेट पॉरी यहां जयादा तर ट्रेन से ही आते है है एक और बहुती अनूथी बात है इस जगे की श्रद्धा-से जुड़े लोग, जिब पहली बार इस धर्ती पर कदम रखते हैं, तो इस प्लाटफॉर्म को ही प्रनाम करके और आगे बढ़ते हैं. श्री जगनात मंदिर इस जस्ट 3 km फूरी स्टेशन, तैक्सी या आटो से आप चन्वीनियंटली फ्यू मिनिट्स में मंदिर पहुच सकते हैं. इसके आगे प्राइवेकल्स अलाओड नहीं हैं, तो आप पैदल भी मंदिर चाह सकते हैं, तो आपकी थोड़ी शॉपिंग भी हो जाती है. प्रभु जगनात के दर्शन के लिए आपको खुद ही यहां आना होगा, क्योंकि मंदिर परिसर में क्यामराज अलाओग नहीं है. अगर आप श्री जगनात पूरी में आए हैं और श्री मंदिर के दर्शन के लिए आए हैं, तो श्री मंदिर और उसकी विस्निती को इंजॉइ करने के लिए सबसे करीब से देखने के लिए आप आ सकते हैं, दग्रान्ट. इस रेस्टरांट में आपको अथेंटिक खाना भ जब जगनत पूरी आएंगे, यहां पर अर्णधान होता है. सब जगा मिठाई हलुआ बगरा बनता है यहां पर भगवान जी के लिए 56 किसम का प्रसाद बनता है, जो बनता है मिठी के बरतन में. और यह बनने के स्टाइल होता है, एक के उपर नौ बरतन रहता है, सबसे प और मानव संबंधों को और मस्बूत बना देता है। बहुत जल्द श्री मंदर परिक्रमा का उठ खार्टन 17 जन्वरी 2024 को होने वाला है। जैसे हमारा भारत विक्सित भारत बनने की ओर आगे बढ़ रहा है। इस मॉडर्न ससाइटी के साथ ताल मेल बिठाता है। ये एतिहासिक धरोहर्थी खुद को बदल रहा है। modern techniques, new building materials और basic amenities के साथ श्री मंदर के चारो तरफ developments हो रहे हैं। road networks, pedestrians, drainage systems, plantations और बहुत कुछ। ताकि आने वाले समय में उन्हें श्री प्रभु के दर्शन भी अच्छे से हो पाए और उन्हें सारी modern facilities और infrastructure भी मिल पाए। श्री जगनात पुरी में अपने प्रिय जनों का धार्मे का नुष्ठान भी बिलकुल उचित पाना जाता है। स्वर्ग द्वार यानि स्वर्ग का द्वार हिंदू धर्म में इसका विशेश महत्व है क्योंकि माना जाता है कि यहां शवों को देह से और पुनजर्म के चक्रे से मुक्ती मिल जाती है। Since centuries, the Kaling Architecture of Urisa has been very notable and awe-inspiring. कई पीणियों से यहां stone-carved magical monuments ही बनते आए हैं। और आज भी इस प्रसिद्ध हस्तकला को जीवित रखा है यहां के stone craftsmen में। इनही में से कुछ आर्टिस्ट पुरी डिस्ट्रिक के भुवान विलज में रहते हैं। जी दो चींटान में मि आरेत ऊक् में पाइला गहां रहते हैं। जीवित अंग घलनले, ईसरा कोंतों बनाते हैं। करना मुदूध को बनाते हैं। कुछ भाली गाई, कुछ थैला का थाड़ भाली आरे, कुछ थैषाने कुरी गई रहतो सराही। अगर आर्ट और आर्टिस्ट्री की बात की जाए तो एक और खजाना चुपा है उरिसा के पुरी डिस्ट्रिक्ट में उरिसा's first heritage crafts village of रगुराजपुर located 12 kilometers from पुरी, this village is one of its kind यहां के valuable cultural traditions, craftsmanship और age old artistic practices कई generations से pass down होते आए हैं नमस्ते, हम पटचित्र बनाते हैं, जिसके लिए गाउं फिर्मों से पटचित्र है, यह होता है दो साड़ी होता है जैसे कि हमारा और अरोत लोगी साड़ी पेंती, कटन साड़ी जो पूरुना हो जाते हैं, ओल्ड हो जाते हैं वो साड़ी को ले एक सटपट का निच्छे डाल के जो इमली खाता हूं इमली रा बीच वाला स्रीप्ती जो होता है इसको छेच के ग्राइंडिंग करें ग्राइंडिंग करें बाद इसको बोईल करेंगे, बोईल करने से गॉम हो जाता है, ओठा हो जाता है करते हैं इसका बढ़ आपर कने सुपर लेसा हो Had 경 environmentalations से बनाएंगे में लांट प्लाइन इन रिषू बनाएंगे और हैं हो तक सब्सक्राइब कलर है यह ओता है समुदूर का सौंगी सिसेल से बनाया यह रीताल है यह हैंगुल है यह ब्लू स्टोन है यह BLACK कलर है अमारा पांच कलर से हमक्तेटी मेंन रहे हां शपीष्टर हो इसको मिक्समीस करके हम एक 150 कब्रण बनाते यह हमारा चत्र 2017-20 blend उपनाफ है और यही नहीं, इस विलिज के हर घर में कितने ही आर्टिस्स मिलेंगे यह प्लेस बहुत सुन्दर है क्योंकि हर आर्टिस्स ने अपने घर को बहुत ही युनीकली डेकोरेट किया है और वे अपने बनाई हुए आइटंस को सेल भी करते हैं These significant moments that stand out in time और ऐसे amazing experience जो हमेशा के लिए अपने impressions छोड़ देते हैं यही तो बनाते हैं पुरी को एक destination नहीं बलकि एक lifetime experience जै जगननात पूण भूजाप झाल रह बनात